Hello friends, I am Nisha Nisha food crush में आप सबका स्वागत है। आज मैं निशा की रसोई में बनाने जा रही हूँ आलू सैंडविच, जो बहुत ही टेस्टी और चटपटा नाश्ता है। बच्चे डिमांड करते हैं, इस समय बारिश हो रही है, ठंड भी है, तो घर में आप झटपट उनको नाश्ता बना के दे सकते हैं। टेस्टी नाश्ता बनेगा। यहाँ पर एक चम्मच मैंने रिफाइंड ऑयल गर्म होने के लिए रख दी है और इंग्रेडिएंट्स क्या लेते हैं, एक प्याज कट कर लिया है, आधा चम्मच मैंने राई ली है, दो चम्मच मैंने धनिया पत्ता लिया, आधा चम्मच मैंने जीरा लिया है और कड़ी पत्ता दो तीन लिया है, उसे क्रश कर लिया है, आधा इंच अदरक का मैंने कद्दूकस कर लिया है, ऑरिगेनो सीड्स लिया है मैंने थोड़ा सा और हरी मिर्च ली है दो। ऑरिगेनो सीड्स इसलिए डालूँगी जिससे कि बच्चों को पिज़्ज़ा जैसा स्वाद आएगा और बहुत ही टेस्टी लगता है। आप उसके बगैर भी अगर बनाना चाहो तो बना सकते हो। तो यहाँ पे ऑयल गर्म हो गया है, मीडियम फ्लेम पे हमने जीरा और राई को मैंने डाल देना है तड़कने के लिए। और साथ ही साथ यहाँ पे कड़ी पत्ते दो तीन को मैंने क्रश करके वो डालूंगी। मेरे पास ड्राई पत्ते थे तो मैं ड्राई डाल रही हूँ, आपके पास फ्रेश है तो ज़रूर डालिएगा, डालने से टेस्ट बढ़ जाता है। और इस तरह से इसे हल्का सा लाल कर लिया है, ये अच्छे से तड़क रहे हैं। अब इसी में हम इस समय डाल देंगे अपना अदरक। साथ ही साथ आप यहाँ पे फ्रेंड्स लहसुन भी उसका पेस्ट भी डाल सकते हैं अगर आपके बच्चे पसंद करते हैं। दो हरी मिर्च को मैंने कट करके डाल लिया। आप इन्हें अच्छे से थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। हमें किसी चीज़ को लाल नहीं करना है, बस इतना करना है कि इसका सारा कच्चापन निकल जाए। और ऑयल बहुत ही कम डालना है तो इसी में ही हमें इसे चलाते हुए करना है। तो यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम फ्रेंड्स लो ही रखा है, हाई नहीं रखा है, क्योंकि हम ये ज़्यादा ऑयल में नहीं बनाएंगे। और यहाँ पर एक प्याज मैंने जो कट करके रखी थी बारीक वो डाल दी है। अब इसको भी हल्का सा गुलाबी होने तक हम सौटे कर लेंगे। तो देखिए प्याज हमारी हल्की गुलाबी हो गई है फ्रेंड्स। तो यह इतना ही सौटे करना था, दो मिनट लगे हैं लो फ्लेम पे। अब यहाँ पर हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, जितना आपको कम ज़्यादा पसंद है उस हिसाब से डाल लीजिएगा। हरी मिर्च भी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। हल्दी डाल दिया है आधे चम्मच से कम, और ये आधा चम्मच से भी कम हमने गरम मसाला डाला है। इससे स्वाद बहुत अच्छा आ जाता है और बैलेंस हो जाता है पूरा स्वाद। और फ्रेंड्स आप चाहें तो यहाँ पे लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, मगर मैं लाल मिर्च नहीं डालूँगी। और यहाँ पर मैंने चार पांच हरे मटर के दानों को मैंने छील कर डाला है। फ्रेंड्स सारी सब्जियाँ इसमें ऑप्शनल है, आप अपने पसंद से सब्जियाँ डाल सकते हो। जैसे बच्चों को गाजर है या शिमला मिर्च भी डाल के दे सकते हैं, बच्चों को पसंद आती है। तो आप यहाँ पे सीजनिंग मैंने मटर डाला है। और यहाँ पर आधा चम्मच करीब मैंने आमचूर पाउडर डाला है। आप यहाँ पर नींबू का रस भी डाल सकते हैं। आमचूर पाउडर डालने से ये चटपटा सा बनेगा और बच्चों को बहुत पसंद आएगा। जो भी खाएगा उसे सब सैंडविच ये बहुत पसंद आएगा। आपसे दोबारा इस सैंडविच की डिमांड की जाएगी। और आलू डाल कर इन सब चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। साथ में मैंने ऑरिगेनो सीड्स और धनिया पत्ता लिया है, उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आलू को इन सब चीज़ों के साथ दो से तीन मिनट हमें अच्छे से भून लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, भून लिया है अच्छे से आलू को और बहुत ही अच्छे से ये भुन चुका है। मटर हम मटर हमारे भी जब सॉफ्ट हो गए थे तब मैंने आलू डाला है, ये याद रखिएगा। अगर आपको मटर बिल्कुल सॉफ्ट चाहिए तो बॉईल करके भी आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने हरी धनिया की चटनी ले ली है, ब्रेड ले लिया है चार से पाँच स्लाइस इस तरह से। तो यहाँ पे मैंने छः ब्रेड के पीसेस लिए हैं। यहाँ पे आप ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं, तो मैंने वाइट वाले लिए हैं। और इन ब्रेड पे हम कैसे लगाएंगे, तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, टमाटो केचप मैं लगा रही हूँ, टमाटो सॉस। आप यहाँ पे चाहें तो पहले बटर लगा लीजिए अच्छे से और उसके ऊपर हम ये टमाटो केचप लगाएँ, लगा सकते हैं। मैं डायरेक्ट बटर नहीं लगा रही हूँ, तो मैं सीधे सॉस लगा रही हूँ। अगर आप टमाटो केचप लगाने से पहले या चटनी लगाने से पहले इस पर आप बटर लगा देंगे तो ये जो चटनी सोख ले रहा है ब्रेड, वो नहीं सोखेगा। तो आप इस तरह से भी बना सकते हो और चाहे बटर लगा के भी। तो यहाँ पे हरी धनिया की चटनी आपको जितनी पसंद हो उस हिसाब से आप फैला लीजिएगा। और इस तरह से फ्रेंड्स एक बार सैंडविच ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। पूरी सैंडविच आपके ऐसे बच्चे चट कर डालेंगे। आप इसको नाश्ते में भी बना के दे सकते हो, बच्चों के स्कूल के टिफ़िन में भी दे सकते हैं और हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। आप ब्राउन ब्रेड का यूज़ कर सकते हैं और इन आलू को अच्छे से हमें फैला लेना है। तो यहाँ पे मैंने आलू को अच्छे से फैला लिया है और दूसरे ब्रेड की स्लाइस पे भी इसी तरह से हम चटनी और सॉस लगा लेंगे। तो यहाँ पे फिर से मैं सॉस लगाऊंगी और जिस हिसाब से, क्योंकि बच्चों को टमाटर केचप और सॉस बहुत पसंद आती है, उस हिसाब से आप लगा सकते हैं और बच्चों को खिला सकते हैं। तो इस तरह से इसे हम लगा लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे बटर का भी यूज़ कर सकते हैं, देसी घी का भी यूज़ कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो और बच्चों को पसंद हो इस हिसाब से आप बनाइए। बहुत ही झटपट वाला नाश्ता है फ्रेंड्स। ठंड के मौसम में को किसी का भी मन नहीं करता इतनी देर तक काम करने का ठंड में, तो ये आप फटाफट नाश्ता बना के दे सकते हो। पेट भी भरेगा, दिल भी खुश हो जाएगा इस तरह का नाश्ता खाने के बाद। और इसे अच्छे से हम इसको ऊपर लगा देंगे। और किस तरह से बिना टोस्टर के हम कैसे सेकेंगे ये भी हम आपको दिखाएंगे। बिल्कुल टोस्टर जैसा ही सेक कर हमारा सैंडविच तैयार होगा। और यहाँ पर मैंने एक तावा ले लिया, आप तावा कोई सा भी ले सकते हैं, चाहे आयरन वाला ले सकते हैं, चाहे आप नॉन स्टिक ले सकते हैं। तो यहाँ पे एक नॉन स्टिक तावा रख लिया है, उस पर मैं देसी घी मैंने पिघला लिया है, अब उसे लगा लूँगी। तो यहाँ पे मैं देसी घी का यूज़ करूँगी और इसे पिला के एक जगह रख लिया क्योंकि ठंड का टाइम है, जमा हुआ था ये। तो इस तरह से दो तीन चम्मच में डाल कर अच्छे से फैला लूँगी। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है फ्रेंड, ज़रा सा भी हाई नहीं करना। और यहाँ पे लो फ्लेम पे ब्रेड को इस तरह से रखना है। फिर एक भारी सी प्लेट लेनी है और प्लेट को हमें इस पर पलट कर रख देना है। तो अभी यहाँ पे मैं घी लगा लूँगी पहले ऊपर से कि ये बिल्कुल क्रिस्पी सा और बहुत ही स्वादिष्ट हमारा सैंडविच बनकर रेडी हो।
तो आप अगर बटर लगा रहे हो तो बटर भी इस तरह से दोनों साइड लगा लीजिएगा। और ये देखिए मैंने एक प्लेट ली है भारी सी और इसको मैंने पलट कर इस पर रख दिया। और इसके ऊपर भार बनाने के लिए तो मैं यहाँ पे अदरक खुन्नी, जो मसाला खुन्नी होती है वो रख लूँगी। ये वेट में ज़्यादा होता है, इसे रख लूँगी। जब इसका दबाव हमारे ब्रेड पे पड़ेगा फ्रेंड्स तो हमारा, और गैस का फ्लेम देखिए यहाँ पे मैं लो कर दूँगी, दबाव पड़ेगा तो टोस्टर ही जैसा हमारा ब्रेड सिक कर तैयार होगा। तो देखिए यहाँ पे दो ब्रेड को मैंने और भर लिया है। अब मैं आपको चेक कराती हूँ कि किस तरह से ये बना है। आप चाहें तो इसे कपड़े से पकड़ लीजिएगा, ये अभी गर्म है। मैं आपको इसी तरह से खुल के दिखा रही हूँ। और यहाँ पे मैं इसे पलटूँगी, आप देख सकते हो कि भाप निकल रही है। बहुत अच्छी तरीके से सिकेगा जब आप गैस का फ्लेम लो करके और इस तरह से बाहर करके बनाओगे। इस पर कोई भी भारी चीज़ रख दीजिएगा। अब देखिएगा मैं जब पलटूँगी इसे तो देख सकते हो ना फ्रेंड्स, बिल्कुल करारा है, बिल्कुल करारा, बिल्कुल जैसे हमने टोस्टर से बनाते हैं और ब्रेड को बिल्कुल करारा, उसी तरह से ये बनकर रेडी हो गया है। तो यहाँ पे देखिए मैं देसी घी और डाल लूँगी थोड़ा सा, जिससे कि ये क्रिस्पी क्रिस्पी और बने, अंदर तक का देसी घी जाएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। फिर से इस तरह से दबा कर इसके ऊपर हम ये खुन्नी रख देंगे, जिसके दबाव से दूसरी साइड से भी हमारा ब्रेड बहुत अच्छे से सिक जाएगा। सैंडविच इतना गर्मा गर्म और टेस्टी तैयार होगा कि आप जब बनाओगे तभी आपको पता चलेगा कि ये कितना अच्छा सैंडविच बन सकता है और कितना जुगाड़ू काम है यहाँ पे। यहाँ देखिए प्लेट हटाएँगे और दूसरे साइड से भी हमारा ब्रेड अच्छे से सिक कर रेडी हो गया है। तो हम अभी चेक कराते हैं आपको। ये देखिएगा कलर कितना प्यारा आया है। और देखिए फटाफट बहुत ही कम टाइम, दो मिनट लगते हैं, एक मिनट एक साइड से सिकने में लगता है, एक मिनट एक साइड से, और फटाफट ये सैंडविच तैयार हो जाता है। हम फिर थोड़ा सा घी डालेंगे और दूसरा ब्रेड भी इसी तरह से सेक कर सारे ब्रेड जो हमने सैंडविच के लिए तैयार किए सब सेक लेंगे इसी तरह से। फिर उसके ऊपर से हम प्लेट रख देंगे और उसके ऊपर से भारी मसाला खुन्नी को रख देंगे, जिससे कि बाहर से ये अच्छे से सिक जाए। तो फ्रेंड्स चलिए इसी तरह से सारे सैंडविच हम बना लेते हैं। ये भी सिक गया है, इसे भी हमने अलट पलट कर लिया था। तो अब इसको भी हम दोबारा पलट लेंगे इस तरह से और फिर हम आपको दिखाएंगे। तो इस तरह से देखिए दोबारा कितना अच्छा कलर आया है, आप देख सकते हो। जब आपको ये सरल तरीका आपको पता चलेगा और आप बनाओगे ना तो आपको बहुत खुशी मिलेगी। जब आप टोस्टर जैसा चीज़ आपके पास नहीं है और घर पे आप बना सकते हो फटाफट। तो यहाँ पे देखिए प्लेट पलटा और इसको रखा हमने और दूसरा हमारा तैयार है। तो अब हम कट करके आपको दिखाते हैं। आप चाहे तो इस तरह से खा सकते हैं या कट करके सर्व कर सकते हैं, जैसी आपकी मर्ज़ी। और बिल्कुल क्रिस्पी है, बहुत आराम से ये कट जाएगा। तो इसी तरह से कट करके हम सर्व कर लेंगे। और स्टफिंग इसकी इतनी अच्छी तरीके से फील होती है चटनी के साथ, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप इसको चाहे जैसे सर्व करें, टमाटो केचप के साथ, चटनी के साथ, चाहे आप तो ऐसे भी खा सकते हैं, चाय के साथ, नाश्ते में, जैसे भी आपकी मर्ज़ी हो। तो यहाँ पे देखिए मेरे सारे सैंडविच बनकर रेडी हो गए हैं।
तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स कितना अच्छा कलर आया है, स्टफिंग कितनी अच्छे तरीके से इसमें भर कर रेडी हुई है। और आप देखिएगा ये यहाँ पे पूरी स्टफिंग अच्छे से भरी हुई है ना, तो बहुत पसंद आने। तो फ्रेंड्स अगर मेरे ये सैंडविच की, आलू सैंडविच की रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना। मेरे चैनल पे नए हैं या फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करना और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। फ्रेंड्स फैमिली के साथ सोशल मीडिया पे मेरे चैनल मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो फ्रेंड्स मेरी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। Thanks for watching this video. Bye bye.